कि नमस्कार दर्शकों आप सभी का आज किस विशिश करेकर में बहुत-बहुत स्वागत हैं हमारा जो यह बहुत ही जनसंख्या से भरा पुरा देश है और बदलते दोड़ के साथ कहीं न कहीं बेरोजगारी की मार से हमारे देश की यूबग भी गुजर रहे हैं ऐसी स्थिती में हमारे केंद्र सरकार एवं राज्य सरकारों द्वारा लगातार हमारे यूबगों को नई रोजगार यानि रोजगार का स्रिजन किया जा रहा है उन्हें रोजगार मोहया कराया जाता है ऐसे में आविशक्ता पढ़ती है बहाँ सारे management colleges की आविशक्ता पढ़ती है new starter policies की बिलकुल हमारे देश के मारे निये प्रधान मंतरी जी दोरा new starter policy को स्टार्ट कर पूरे देश के यूबआउं को साथ लेके जो चलने की मुहीम छेड़ी गई है उसमें हमारा बिहार भी आ जा रहा है उसे किस प्रकार नियो स्टार्टर पॉलिसीज के तहट रोजगार मोहया कराए जाने की दिशा में मैनेजमेंट कॉलेजेज भूमी का निभारी है जी हां हमारे साथ आज के कारिक्र में जूर चुके हैं चंद्रकु प्रवंधन संस्थान के निदेशक डॉक्टर राणा सिंग जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है सबसे पहले बात कि दिटी बिहार के दर्शकों की ओर से हम आपका स्वागत करते हुए आपकी अनुभाब को हम जानना चाहेंगे क्योंकि जीवन भी एक तरीकी का मैनेजमेंट है प्रवंधन है तो आप इस आसाई में क्या कहना चाहेंगे हमारे दर्शकों को मुझे आमंतरित करने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद और दर्शकों को मेरा साधर अभिवादन इस आशे में मैं ये कहना चाहूँगा कि जो देश की बदलती परिद्रिश है इसमें युवाओं की एक बहुत बड़ी भूमिका होने वाली है और केंदर सरकार और राज सरकार दोनों दिड़ प्रतिग्य हैं कि हम लोगों को अधिक सधिक रोजगार प्रदान करें और उद्यमिता के छेत्र में और स्टार्टप के छेत्र में भी उन्हें बढ़ाया जाए अब हम इस बात की और अगर ध्यान लेकर चलें तो राज सरकार द्वारा बिहार में बिहार स्किल डिवलप्मेंट मिशिन है और नैशनल लेवल पे NSDC है नैशनल स्किल डिवलप्मेंट कार्पोरेशन है तो ये दोनों जो संस्थाइं हैं केंद्र सरकार की और राजसरकार की दोनों इस बात पर काफी ध्यान दे रही हैं और पूरे मनुयोग के साथ जो है स्किल डेवलप्मेंट के प्रोग्राम्स को चला रही हैं ताकि युवाओं में स्किल्स बढ़े और हम जानते हैं कि अगर उनके पास skills आ जाएगा, तो उनकी employability बढ़ेगी, और अगर employability बढ़ेगी, तो वो दोनों छेत्र में खुद का वियावसाई भी शुरू कर सकते हैं, और अपने राज में, राज के बाहर, कहीं भी वो job भी पा सकते हैं, तो इस बदलते दौर में, सरकारें जो हैं, scholarships दे रही हैं, पासकें, और उसके साथ साथ स्टार्ट अप पॉलिसी है, केंदु सरकार की और राजी सरकार की भी, तो बिहार में स्टार्ट अप पॉलिसी 2022 में पुना, जो है, उसे दुबारा से revise किया है, हम इसकी विशे में बात करेंगे, लेकिन हम आपके संस्थान की विशे में पहले बात करते हैं, कि विद्या, संवृध्य, विकास और संस्कृती, चंद्गुर्प्तर प्रवंधन संस्थान के आदर्श वाक्ये हैं, और जहां तक हमारी खुद की जानकरी है, हम सभी की जानकरी है, कि वर्ष 2008 से लेकर लगातार आप CIMP के निदिश्र के पद पर कार हैं, तो आप 2008 से लेकर अब तक जो दौर आपने देखा, तो क्या दौर के साथ हमारे राज्य के यूबा बदले, क्या मैनेजमेंट का जो सिस्टम था वो बदला, क्या बताना चाहेंगे, और आपका अपना अनुभब कैसा रहा, थोड़ा सा इसमें सुधार की अवशक्त ह है, इस 15 वर्षों में, 14 वर्ष हमसे पहले प्रफसर भी मुकुन दास देख रहे थे, मैं पिछले एक वर्ष से देख रहा हूँ, लेकिन पिछले 15 वर्षों में, जो है, काफी कुछ बदला है, और आगे और बदलाओ की अभी भी जरूरत है, तो 15 साल के इतिहास में आपको जानकर हर्ष होगा कि चंदरगुप्त प्रबंधन संस्थान पटना, CIMP, चंदरगुप्त इंसूड ऑफ मैनेजमेंट पटना, बिहार का एकमात्र प्रबंधन संस्थान है, जो कि राज शासन द्वारा स्थापित है, जिसे भारत के अग्रणी 125 प्रबंधन संस्थानों मे दरजा प्राप्त है, भारत में एक National Institutional Ranking Framework है, जो कि Ministry of Education, Government of India द्वारा संचालित है, तो उसमें चंदरगुप्त प्रबंधन संस्थान को अग्रणी 125 संस्थानों में उसे रैंक दिया गया है, उसके अलावा, इंडिया का एक लीडिंग पोर्टल है, MBAUniverse.com, उसमें टॉप 60th rank दिया गया है, और India Today की जो latest survey आई है November 2022 में, उसमें चंदरगुप प्रबंधन संस्थान को पूरे भारत के जितने भी government के जो business management के colleges से, उसमें देश में 31st rank दिया गया है, 100 में से 31st rank, top 100 में 31st rank दिया गया है, और पूरवी भारत मतलब East India में हमें 6th rank मिला है, तो 15 प्रबंधन का जो हम program चला रहे हैं, और हमारे चात्र राजदेश ही नहीं, बलकि विदेशों में भी अपने ग्यान और कौशल का परचम लहरा रहे हैं, और हमारे हाँ जो 120 seat है प्रबंधन का, तो उसमें चात्र जो है राष्ट्य सर पर competition पास करके, GDPR पास करके आते हैं, उन्हें प्रबंधन के तक्निकी ज्यान कौशल प्रदान कर, उन्हें विश्विस्तरिय मैनेजमेंट प्रोफेशनल बनाते हैं, और देश की विख्यात कंपनियां आकर यहां से placement लेकर जाती हैं, तो इस वर्ष भी कुछ placement हुए? हाँ, इस वर्ष भी लगभग सभी चात्र हो गए हैं, और आठ लाग से बारालाग के रेंज में बच्चे प्लेस में, पहले ही दिन जो है 31-32 स्टूडेंट्स को ICICI ने सवा आठ लाग के पैकेज पे वो कर लिया, डे जीरो पे, इससे पहले की placement शुरू हो, उन्हें प्री प्लेसमेंट आफर और प्लेसमेंट आफर पॉलिसी की शुरुवात की गई, तो जो हमारा देश, हमारे राज्य के और देश के जो युवा है, जो बेरोजगारी के दंस को लगातार जहेल रहे थे, तो मैं पूछना चाहूंगी कि क्या वो दंस से वो बहार निकल पा रहे हैं, क्या हमारे जो बेरोजगार युवा है रोजगार सुरिजन कर पा रहे हैं और इसमें क्या management जो colleges है उनकी सहायता है सरकार द्वारा जो वित्य वेवस्था की गई है इस new start-up policies के माध्यम से क्या उन तक सही माइने में पहुच पा रहा है बिल्कुल बहुत ही बहतरीन सवाल अब मैं बता दूंगा कि बिहार में राज इश्कुमार जी इन दोनों के उजस्वी नित्रित्व में बिहार तेजगती से अग्रसर है बिहार start-up fund policy में लगभग 500 करोड निर्धारित किये गए हैं ताकि बिहार के युवाओं को start-up के लिए fund दिया जाए और प्रती start-up उन्हें 10 लाख रुपे की प्रारंभिक सीड राशी जिसे हम कहते हैं आरंभिक राशी दी जा रही है और इसे तेजगती से जो है हर महीने जो application आ रही है उसे सरकार उन बच्चों को दे रही है सीड बनी के तोर पे 10 लाख उसे दो ट्रांश में दिया जाता है 4 लाख और 6 लाख वो 4 लाख की अपनी उप्योगिता प्रमान पत्र जमा करते हैं तो बाकी भी 6 लाख दे दिया जाते हैं इसके अलावा मान्य मुख्यमंत्री के नाम से जो है मुख्यमंत्री SCST OBC EBC महिला युवा कल्यान योजना जो है उसके तहत भी उद्यमियों को अपना उद्यम स्थापित करने के लिए 10 लाख रुपे प आवेदन आमंत्रित किये गए थे बिहार सरकार के द्वारा जिसमें लगभग 2,23,000 आवेदन आये मात्र दो दिन 31 तारिक तक आवेदन करने की जो अंतिम्तिती थी दो दिन के अंदर ही मात्र दो दिन के उपरांथ 3 तारिक को सभी जो है आवेदक जो है उनका करने का जो है घोशना कर दी गई मानिय उद्योक मंत्री के द्वारा उनके मौजूदगी में तो सबसे बहतरीन बात यह है कि आज की परिप्रेक्ष में गती बहुत माइने रखती है और सरकार की मनशा सपस्ट है कि हम अधिक से अधिक छात्रों को युवाओं को उन्हें प तो आपकर जानकर हैरत होगी कि मैं अभी यहां आने के पहले सभी उद्यामियों को उनके प्रशिक्षन कारिकरम का सर्टिफिकेट वितरन करके आया हूँ उन्हें छे दिवस की प्रशिक्षन भी दी गई है कि ना सिर्फ पैसा दिया गया है बलकि उनको बहुत विख्यात प्रशिक्षकों द्वारा व्यवसाय कैसे स्थापित करें उसमें कैसे अधिक सब्सक्राइब आपने व्यवसाय कैसे स्थापित किया जाए आपने यह बात छेड़ दी है तो मैं जानना चाहूंगे कि CIMP जो है स्थाटप के लिए किस प्रकार बच्चों को तयार करता है और किन-किन शेत्रों में रोजगार वो कर सकते हैं कौन-कौन सा उनका शेत्र है जिसमें वो जादा से जादा रोजगार करें जादा से जादा आमधनी करें क्योंकि अगर हमारे राज्य के युवा प्रगती शील होंगे नवाचार के माध्यम से different management courses करते हैं तो definitely वो कुछ ना कुछ अच्छा कर जाते हैं और ऐसे स्थिते में हमारे राज जेवम देश का जो विकासदर है वो भी बढ़ता है तो आप लोगों के द्वारा किस प्रकार उन्हें प्रसेक्षित किया जाता है और किन-किन शेत्रों में बहुत बढ़ता है ऐसा है कि राज शासन ने उद्यमिता के छेत्र में जो उद्यमी योजना लाई है माननीय मुखमंतरी जी के निर्देशन में और उनके इक्षा की अनुसार तो उसमें अब उस 10 लाख में कुछ छेत्र निर्धारित हैं कि वो इस जैसे मसाला उद्योग है रेडिमेट गावर्मेंट से तो उसके लिए तकरीव में इसके अलावा इसके अलावा इसकी अलावा जो स् किसी बी शेत्र में वो इन्नवेशन कर सकते हैं हमारे राज्य सरकार है, new start-up policies के तहद, I am talking about government of Bihar, I am talking about state government, not Turkey country, तो इसके तहद क्या policies लाकर हमारे start-ups को तरक्य दे रही है, new innovative ideas को accept कर रही है, क्योंकि हमारा जो agriculture का अपना area है, हमारा जो शेत्र है, उसमें definitely अब तक्नीकी मदद ली जा रही है, जिसके दोरा फसल के उत्पादन में भी लगातार बढ़ोतरी की बात हो रही है, आपने drone की बात की, तो agro-tech में भी अब drone की बात उठ रही है, start-ups को बिहार सरकार की जो बिहार start-up policy है, उसके अंतरगत इन start-ups को वित्तिय सहायता प्रदान की जा चुकी है, और उसमें सबसे खुशी की बात यह है कि उन start-ups को, अब जैसे एक gram-shree है, तो उन start-ups को वो गाउं में जाके, लगभग गाउं में उन्हें किसानों को end-to-end, मतलब बीज से लेकर फसल उत्पादन की बिक्री तक उन्हें पूरी hand-holding के जाती है, पूरी सुविधा प्रदान के जाती है, और इसके लिए CIMP ने दो तरीके से बिहार के छात्रों के लिए एक नायाब पहल शुरू की है, बिहार में पहली बार, जैसे भारत में इस साल क आनेता प्राप्त हुई है, तो CIMP को 30 सीटे मिली हैं कि वो छात्रों को PGDM, Innovation, Entrepreneurship और Venture Development का पाठिक्रम हमें करने का अनुमदन मिला है, जो कि भारत सरकार के अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिशद, Ministry of Education, Government, उसके और भी सबसे शांदार बात यह है कि बिहार सरकार के और अजियोग विभाग द्वारा इस कारिक्रम में जो चात्र पढ़ना चाहते हैं, उन्हें 80 प्रतिशत स्कॉलर्शिप मिलना जा रही है, जो सामानी वर्च के चात्र हैं और जो OBC के चात्र हैं, उन्हें 80 प्रतिशत स्कॉलर्शिप मिलेगी, 使用ีक्रादन महिला है जो S and जो मुझे याद है वो ऐसी है तो जो SCST और दिव्यांग जने उनके लिए 90 प्रतिशत और जो जेनरल और OBC के छात्र उन्हें 80 प्रतिशत तो मात्र जो और इसकी कुल फीस जो है दो साल की मात्र 6 लाक रुपए है तो कहने का मतलब है कि जो जेनरल कैंडिडेट से मात्र 20 प्र आज़ दे कर पूरे कारिक्रम का अध्यान कर सकते हैं और जब वो अपना वंचर डवल अटीज आए तो उनको व्यवसाइब कैसे करें? पूरी हैंड होल डिंग उनकी कंपनी खोलने से लेके कांप आत है कैसे प्रोटोटाइब कर आए काैसे हां वेबशाइट बनाए कैसे ह मार्केटिंग करें कैसे अपने उत्पादों को एक्सपोर्ट करें इत्यादी इत्यादी बहुत सारी सुविधाएं हमारे यहां से प्रदान की जा रहे हैं तो में चयन की प्रकिरिया है ताकि हमारे दर्शक जो है इसका लाब उठाएं सरकार दोरा जितनी भी योजनाय चलाई जा रही है हम सबकी लगातार कोशिश से क्योंकि हम पब्लिक ब्रोड्कास्टर की भूमी का निवाते हैं तो जन जन तक यह बात पहुचे बिलकुल इसमें च पहले उन्हें CAT, Common Admission Test, MAT, Management Aptitude Test, ZAT, AICTE द्वारा आयोजित, CMAT, Combined Management Aptitude Test तो इन चार में से किसी एक टेस्ट में उन्हें बैठ कर पास करना पड़ेगा और उसके बाद हमारे हाँ एक इंटर्व्यू की प्रक्रिया है उसके तहत जाना पड़ेगा तब वो 30 में से अपना एक जगा बना सकते हैं तो मतलब प्रबंधन का एक छोटा सा टेस्ट लेना पड़ेगा उनको CAT, MAT, ZAT या CMAT और उसके बाद उनकी ग्रूप डिसकॉशन और इंटर्व्यू होती है उसके तहत इस प्रक्रिया से गुजरना हुआ ताकि उस स्कॉलर्शिप को वो अवेल कर सके नहीं तो जो रेगुल इसके साथ ही हमारा जो संस्थान है चंद्रगृप प्रबंधन संस्थान इस पत्ना यह हमारा एक जो इनक्यूबेशन सेंटर है CIMP BIIF वो उद्योग विभाग बिहार सरकार द्वारा इस्थापित एक को वर्किंग स्पेस है जो कि मौर्य लोक में पांच्वें तल पर चालित है तो इसका नाम भी हमारे संस्थान दा रहा है अचा बीहब क्यों हाँ नाम बता रहे हैं वो बिहार और बिजनस दोनों को समेकी तुरूप से वो प्रिलक्षित करता है कि बिहार का बिजनस हब है तो वो बीहब है और वहां पर लोग आए अपने व्यवसाय को कई पर ऐसा होता है कि जो नए उद्यमी होते हैं उनके पास सबसे बड़ा प्राब्लेम होता है कि वो कॉमर्शिल स्पेस बहुत उचे रेंट पर देके शुरूआत में नहीं ले पाते किराया पर बहुत महँगा तो अगर कोई कमर्शिल रेंड आपके भीहब में लीना चाहे तो वो क्या प्रकरिया होगी उसकी प्रकरिया ऐसी है कि वो बहार सरकार की जो इंडस्ट्रि डिपार्टमेंट की वेब साइट है सबसे पहले वो जा कर वो एक आवेधन आवेधन करें ताकि वो एक स्टार्ट-अब के तौर पर रेजिस्टर हो जाएं और ।सला की आरंभ पर लेना है तो जो लेना चाहँ रहे हैं मन लीजिए मैं लेना चाहरे हो, फहले मुझे सरकार की द्योग विभाग की वेब शारीब सब्सके पर जो ना होगा और उसके बाद वहां वालां लाइन अवेधन करना हो कि वहां हमारा registration होगा और उसके लिए हमको वापिस सरकार जो है अनुदान भी दे रही है आप शाहिद यह कहना चाहिए अनुदान नहीं दे रहे है स्टार्ट अप करने के लिए 0.06 साल के बाद उसे return करना है और 10 साल तक जीरम प्रतिशत बियाज यह कुई ब्याज नहीं कोल दो करना तक यह विवसाएक करते हैं तो दस साल के बाद 0 प्रतिशत व्याट अच्छा मेरी अपनी एक जान करे है कि बिहार राजी खादी ग्रामुद्योग बोर्ड और CIMP के बीच में खास समझाता हुआ है कि इसे बढ़ाया जाए बिहार राजी खादी ग्रामुद्योग इस विशे में आप क्या बताना चाहेंगे बिलकुल CIMP चंदरगुप्त प्रबंदन संस्थान पटना और बिहार राजी खादी ग्रामुद्योग बोर्ड के बीच एक समझाता हुआ है तो अभी मैं आपको बता दूँ कि समय समय पर उनकी जो ट्रक है मार्केटिंग के परपस से हमारे कैंपस में आती है और चात्रों को और जितने भी विजटर्स हैं उन्हें छूट प्रदान करती उसके अलावा भी और कई मुद्धों पर हम लोगों की समझाता हुआ है कि ताकि हम खादी को एक जन अंदोलन कैसे बना कर जन जन तक कैसे पहुँचाएं यानि घर घर खादी हर हर खादी वैसे मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि उस व्यवसाय को एक नई उचाई पर खादी की जो जो उसके फाइदे हैं हमें उसको पहुचाना है हर घर तक पहुचाना है ताकि वो उसके लाब को समझ सके और यह समझें कि जो आज विदेशी जो मूल के जितने कपड़े हैं उसका नुकसान क्या है और खादी का फाइदा क्या है तो हम उन्हें जन जन तक इस जन संचार के माध्यम से ले जाएं ताकि वादिक से खादी को अपने जीवन का अभीन आंग बना सके अब बहुत अच्छी बात है अप लगातार हमें बता रहे हैं खादी तो बहुत जरूरी है ही लेकिन एक जो मेरा महत्त पोड़ना सवाल है कि हमारा जो देश है ना इसमें 30 साल से कम उम्र के यूवा अत्यादी के और हम पूरे वर्ल्ड में यंग कंट्री के रूप में जाने जा रहे हैं और ऐसे में हमारे देश की यूबा अभी भी बहुत जादा बेरोजगार है और कहीं न कहीं उनमें कुशलता की कमी है ऐसी स्थिती से निपटने के लिए आपके संस्थान द्वारा क्या काम किया जा रहा है और क्यूंकि आप लगाता राज्जी सरकार की भी बात हमें बता रहे हैं केंद्र सरकार की बता रहे हैं तो हमारे दर्शकों को जरूर बताएं बिलकुल, सबसे पहले तो मैं यह कहना चाहूँगा और मैं अपने माननिया मुख्यमंत्री जी को धन्यवाद देना चाहूँगा कि उन्होंने इस साल लगभग 500 करोड की राशी जो है बिहार के युवाओं की जो कौशल को ऊपर ले जाने के लिए खर्च की है और उसमें आज के जो अडिशनल CEO है मैडम रजीता मैडम वो काफी तेज गती से स्किल डिवलप्मेंट मिशन को आगे ले जाया जा रहा तो बिहार में काफी तेजगती से स्किल डिवलप्मेंट पे समय लगाया जा रहा ताकि युवा जो हमारी बिहार की युवा शक्ति है उसे ग्यान और कौशल से परिपूर्ण कर दिया जाया ताकि वो ना सिर्फ अपने लिए रोजगार प्राप्त कर सकें बलकि औरों को भी रोजगार प्राप्त करने में मदद करें बहुत अच्छी बात अब चलिए क्योंकि हम बिहार में बैठे हैं पटना में बैठें बिहार में बैठें हमारा 38 जिला वाला बहुत ही खुपसूरत राज्य है और 94 163 वर्ग स्कॉयर फीट का हमारा भूमी है और हमारी जनसंख्य का जंगल हम कह सकते हैं लगाता डिवलप्मेंट हो रहा है और भूमी हमारी सिमर्ती चली जारे खासकर अग्री कल्चर लैंड की बात की जाए तो ऐसे में आप किस प्रकार हमारे स्टूडेंट्स को यानि कि जो आपके हां CIMP में पढ़ाई करते हैं उन्हें आप कैसे तया व्यवसाय प्रबंधन से जुड़ा है तो अब चुकि अग्री कल्चर में सॉइल से रिलेटेड मुद्धा है इसके लिए अलग पढ़ाई होती है जो को हम बीएस सी अग्री कल्चर की बात करते हैं लेकिन आपको जानकर हर्श होगा ने मैं यह जाना चाहरी हूं कि आपका अपना मैनेजमेंट संस्थान है प्रवंधन के सेक्टर में किस प्रकार एग्री कल्चर के लिए भी काम कर पा रहा है क्योंकि हमारी टेकनिकली हम बहुत साउंट होते चले जा रहे हैं तो क्या ऐसा कोई प्रसिक्षन आपके संस्थान दौरा बे दिया जाता है बिलकुल मै मैं अभी इसी मुद्धे पर आ रहा हूं अभी हम लोगों ने चुकि यह क्रिशी जो है मेरे दिल से बहुत करीब रहा है यह चेत्र और मैंने सबसे पहले पटना में जो एक संस्थान है ICAR का हम लोगों ने उसके साथ भी समझाता किया ताकि हम लोग कैसे मिलकर जो है अब सॉयल कंजर्वेशन है अब जैसे उसकी जो फर्टिलिटी मैनेजमेंट हैं कैसे उसको फर्टिलिटी को मैनेज कर सके तो इसमें दो डोमेन है एक तो एगरिकल्चर का डोमेन है उसका मैनेजमेंट का डोमेन मैं मैंनेजमेंट की बिलकुल आ रहा हूं तो उसके लिए सबसे पहले हम लोग उने उनके साथ समझाता किया, नमबर एक, उनके साथ आचार विचार शुरू किये हैं हम लोग ने, और हम लोग कई कारिक्रम जो है लगातार कर रहे हैं, आपको मैं निजी तौर पर भी मैं बता हूँ, मैं खुद यहां से गया था, जो मश्रूम के प्रोडूसर्स हैं, उनको हम यह बताएं कि वो कैसे मश्रूम की प्रोडक्शन को, अब जैसे सबसे बड़ा चैलेंज है कि प्रोडक्शन तो कर लेते हैं, अब उसकी प्रोसेसिंग करके कैसे उसकी शेल्फ लाइफ बढ़ाएं, कैसे उसको एक्सपोर्ट करें, तो जहां तक हम बीज डाले और बोए और वो पैदावार हो गई, वहां के बाद की जो स्थिती है, तो मैं परसनली उसमें परसनली इन्वाल रहा हूँ, खुद जाके कई सेशन्स लिये हैं वहां पर, कि मश्रूम ग्रोवर्स हैं, उनकी शेल्फ लाइफ कैसे बढ़ाया जाए, उनकी पैकेजिंग कैसे की जाए, उनकी मार्केटिंग कैसे की जाए, हम लोगों ने अपने संस्थान में, पहली बार बिहार में, आजादी के 75 साल के बाद, पहला राष्ट्रिय मखाना डे हम लोगों ने हाँ, सेलिबरेट करना शुरू किया, तो कहने का मतलब है कि, बिहार के जो टिपिकल क्रॉप्स हैं, उनकी कैसे हम मैनेजमेंट करें, एपीडा के जो एजियम हैं, बरारत से उनको बुला के, कई सारी हम लोगों ने मीटिंग्स करी, नैशनल मखाना डे सेलिबरेट किया, मश्रूम ग्रॉवर्स को वो किया, हम आपका एक सुखर्द संदेश भी हमारे राज्जी के युवाओं के लिए लेना चाहेंगे, क्योंकि आप CIMP के निदेशक के पत पर कारीर रहते हैं, और हमारे युवा लगातार आपको देख पा रहे हैं, बहुत सारी जानकारी चाह रहे हैं, लेकिन हम समय भाव में हैं, तो हमारे जो युवा है राज्जी के उनको जरूर शंदेश थे, जी कैसे वो आगे बढ़ेंगे और आप के हाँ आएंगे? बिल्कुल, मैं तो सबसे पहले वैसे छात्र जो की अध्यान रहते हैं, ठीक है, तो उन्हें कहूंगा कि आप जब भी भारत सरकार का एक स्कॉलर्शिप पोर्टल है, आप उसको जब भी अगर अध्यान करना है, तो स्कॉलर्शिप पोर्टल को आप स्टड़ी कर सकें, बिहार सरकार का जो एक स्कीम है, जिस स्टूडेंट क्रडिट कार्ड स्कीम, उससे आप लाभ लें और भारत के किसी भी संस्थान में आप अध्यान कर सकते हैं, यह दो पोर्टल ऐसे हैं, बिहार सरकार की स्टूडेंट क्रडिट कार्ड स्कीम, और केन सरकार की स्कॉलर्शिप पोर्टल, हम उसे नैशनल स्कॉलर्शिप पोर्टल कहते हैं, scholarship.gov.in तो इन दो portals का इस्तेमाल करके आप पहले तो आप अपने शिक्षन में खुद को अप्ग्रेड कर लें graduation, post graduation, PhD तक आपको मिल सकते हैं number one, number two skill development के लिए आप NSDC के कई सारे centers हैं बिहार में, बिहार skill development mission के centers हैं उनका lab उठाएं और निशुलक अपने ग्यान और कोशल में आप अभी वृद्धी कर सकते हैं number two, number three start-up policy के तहट आप जो है 10 लाग तक की funding ले सकते हैं अपनी कोई innovative idea दे के उसके लिए आप बिहार सरकार के उद्धियोग विभा की website पर जाएं online register करें number three, number four आप बिहार राजी की उद्धियमी योजना है CMS, CST, EBC, महिला युवा योजना उसके तहट आप आवेदन करके आप जो है 10 लाग तक का लेके उद्धियम स्थापित कर सकते हैं मेरा तो एक संदेश है कि अगर आप अपना निश्चे द्रिड कर लेंगे हमारे जो राजी के यूवा हैं उन्हें आपने बिलकुल ये संदेश भी दिया और हमारे काडिकरम से जुरे इसके लिए आपका बहुत बहुत आभार उमीद है कि जो आज जानकारी आपको दी गई है निश्चे पॉलिसीज में किस प्रकार आप आगे बढ़ सकते हैं कैसे आप मैनेजमेंट के कोर्स को करते हुए नित नहीं उचाईयों को चू सकते हैं बस आविशकता है अपने आप में डिड़ संकर्पित होने की होसलों की उरान उरने से आपको कोई नहीं रोक सकता तो देखते रहें दूरदर्शन हमें और हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त नमसकार